अब सबकी नजर इस बात पर ठिकी है कि IPL क्या दुबारा चालू हो सकते हैं BCCI ने तो यही संकेट दिया है कि IPL दुबारा चालू हो रहे हैं जी हाँ सही सुना आपने IPL दुबारा चालू हो रहे हैं कब और कैसे ये हम आपको आगे बताएंगे लेकिन फिलाल हम उन चार चोटिल खिलाडियों की बात करेंगे जो IPL में इस सेजन में नहीं खेल पाई यानि जो 29 मैच होए उन में वो प्लेयर्स कुछ खास कमाल नहीं कर पाई या उस सीजन में वो खेल ही नहीं पाई वो चार प्लेयर कौन है और क्या वो दुबारा IPL अगर शुरू होता है तो उसमें वापसी करेंगे ये हर एक फैन जानना चाहता है इसमें सबसे जो बड़ा नाम है जो पहला नाम है वो है श्रेस अयर का जो कि दिल्ली क्यापिटल्स के कैप्टन रह चुके हैं श्रेश अयर जब चोटिल हो गए तब दिल्ली कापडल्स के कपतान के तौर पर रशब पंत को चुना गया और रशब पंत को जिम्यदारी दी गई श्रेश अयर एक कापत को भी पता है कि तुफानी बल्लेबाज है और उनका जो हर्फन मौला अंदाज है वो कहीं न कहीं उनके फैंस के लिए उनके दिवानों के लिए उन तक खीच लाता है लेकिन इस बार कुछ खास नहीं दिखा है श्रेश अयर का जलवा इस सीजन में क्योंकि वो चोटिल हो गए और उसके बाद बाहर ही हो गए इसके बाद तो IPL सस्पेंड ही हो गया तीसरे हैं जोफरा आर्चर जो की ओल ड्राउंटर हैं राजस्थान रोयल्स की तरफ से खेलते हैं जोफरा आर्चर भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए जोफरा आर्चर ने 14 मैचों में अब तक 20 विकेट चटकाए हैं जोफरा आर्चर ने 14 मैचों में बाहर हो गया आर्चर ने मार्च में एक सर्जरी करवाई थी और पूरी तरहा फिट होकर उने क्रिकेट के मैदान में वापसी की थी लेकिन इसके बाद जब आई-प्यल शुरू होने वाला था उससे पहले फिर से वो चोटिल हो गया और वो वापस अपने घर यानि इंग्लैंड चले गए इसमें तीसरा नाम है टी नटराजन का टी नटराजन संराइजस हैदराबाद की तरफ से खेलते हैं IPL 2020 में टी नटराजन का शांदार प्रदर्शन रहा है कि उनके सामने एक बहुत अच्छा मोगा था लेकिन अफसोस की अब उन्हें चोट लग चुकी है और वो टोर्नाइमेंट से बाहर हो गए है अलांकि बाद में ऐसी भी खबरे आई कि उन्होंने सरजरी करवाई है और इस खबर की पुछते खुद टीन अटराजन ने की थी नटराजन के बाहर होने के बाद जो हैदरबाद की 30 गिंद बाजी की जो एक तरीके से कहिए लिस्ट थी वो कमजोर हो गई थी और आखर नाम है बिन स्टॉक्स का रास्थान रोयल्स की तरफ से खेलते हैं बिन स्टॉक्स आपको भी पताए कि इस साल रास्थान रोयल्स के सामने ऐसी नौबत पैदा हो गई कि उसे दूसरी टीम से विदेशी खिलाडियों को बोरो करना पड़ रहा था बकाईदा इसके लिए एक एप्लिकेशन भी डाली गई थी रास्थान रोयल्स की तरफ से और आपको भी पता है कि IPL में ऐसा हो सकता है जब 21 मैच खत्म हो जाए उसके बाद वो विंडो खुल जाती है तो IPL 2021 में रास्थान रोयल्स के राउंडर बें स्टोक से जबर्दस्ट रुदर्शन की उमीद थी लेकिन मैच के पहले ही मैच में वो चोटिल हो गया और उसके बाद वो टर्नामेंट से ही बाहर हो गया कैच पकड़ते हुए उन्हें चोट लगी थी और मैच से बाहर होनी की जब खबर आई तो राज़तान रोयल्स के क्रिकेट फैन्स के लिए ये एक तकड़ा जटका था